मैंने अपनी क्लासेस Teachmint पे शिफ्ट करी, क्योंकि अपने सपने थोड़े बड़े हैं। मैं आठ साल से सोच रहा था कि अपने खुद के लेक्चर्स का एक पैकेज बनाऊं और Teachmint के लाइव क्लास रिकॉर्डिंग फीचर्स की वजह से लगभग एक साल में हर टॉपिक का कोर्स बनके तैयार है। अब मेरे स्टूडेंट्स पुराने या मिस लेक्चर देख सकते हैं और जिन्हें चाहिए वो बस रिकॉर्डेड लेक्चर्स के पैकेज ले सकते हैं। गुप्ता ट्यूटोरियल्स ब्रांड बन रहा है। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जो मैंने वीडियो बनाया था आपको बहुत पसंद किया और इसके बाद में कुछ ऐसे बिंदु हैं जिन पर लगातार जो रीट के अभ्यर्थी हैं वो भ्रमित हो रहे हैं, तो मैं आज उन मुद्दों पर बात करूंगा जो सबसे ज़्यादा रीट के बारे में भ्रमित हो रहे हैं। कौन-कौन से मुद्दे हैं ये आप देख सकते हो। BEd में बीएसटीसी जो फाइनल के स्टूडेंट हैं इंटर्नशिप को लेकर, उनके अलावा तीसरी लहर आने से कई यूट्यूबर साथी और कई अखबार की न्यूज़ और जो लगातार न्यूज़ चैनल वाले दिखा रहे हैं कि तीसरी लहर अगस्त में आ रही है, तीसरी लहर सितंबर में आ रही है, उससे संबंधित मैं चर्चा करूंगी। जो आपके भ्रम है उनको मिटाने का मैं प्रयास करूंगा। इसके अलावा बाहरी राज्य के जो कई अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे हैं कि सर हम कितने सीटों पे आ सकते हैं, क्या आ सकते हैं और हम एलिजिबल है क्या, उनके बारे में मैं चर्चा करूंगा, क्योंकि मैं प्रत्येक कमेंट का जवाब नहीं दे सकते, इतना टाइम मेरे पास नहीं है, क्योंकि नौकरी करके मैं इतना ही समय बचा पाता हूँ। इसके अलावा चयन कितने नंबर पर होगा, अगर आप अलग-अलग कैटेगरी में हैं तो आपका चयन भी अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से आपको इतने नंबर तो एक लाने पड़ेंगे, तब आप सेफ जोन में रहोगे। इसके अलावा अगर आप अपनी तैयारी को परखना चाहते हो और लगातार, तो आपके लिए टेस्ट देना भी ज़रूरी है, वो भी हम नोट्स घर में लेके आए हैं। तो ये खुशखबरी, तो इन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो मैं चलता हूँ सबसे पहले पहले बिंदु पर। सबसे पहले BEd और बीएसटीसी। दोस्तों, जब से रीट का एग्जाम की तारीख घोषित हुई है, सर्वाधिक इस बार जो कोई मुद्दा बना है तो BEd और बीएसटी इंटर्नशिप को लेकर, क्योंकि वर्तमान में सारी स्कूलें बंद है, आपको मालूम है, हम भी स्कूल जाते हैं लेकिन अभी कोई बच्चे नहीं आते, तो वो इंटर्नशिप के लिए वो कहाँ जाए। इसलिए बीएसटीसी वालों ने लगातार बहुत ज़्यादा संघर्ष किया, इसलिए सरकार ने बीएसटीसी की ओर ध्यान दिया और बीएसटीसी को राजस्थान सरकार और शिक्षा मंत्री डोटासरा जी ने इनको आश्वस्त कर दिया कि आपका एग्ज़ाम परीक्षा से पहले हो जाएगा और आपको किसी प्रकार से घबराने की। उसके बाद एक लाख से अधिक स्टूडेंट है जो BEd धारी है, जो राजस्थान में कर रहे हैं, राजस्थान के बाहर भी जम्मू वगैरह अन्य राज्यों में भी कर रहे हैं राजस्थान के जो ओपन कोटा से, और वो भी ये चाह रहे हैं कि जो फाइनल के स्टूडेंट है वो भी इस रीट जो बम्पर वैकेंसी है, राजस्थान सरकार वापस इतनी बड़ी वैकेंसी इस कार्यकाल में नहीं हो सकती, तो इसलिए वो भी चिंतित है। इसलिए आज इसी कड़ी में हम भी लगातार प्रयास कर रहे हैं, हमारे पास लगातार कॉल और कमेंट आ रहे हैं। तो दोस्तों आज ये सबसे पहले आप देख सकते हो जी न्यूज़ का जो ट्वीट है और BEd वालों के लिए बहुत ही खुशखबरी है और राजस्थान सरकार को आपकी बात माननी पड़ेगी। हम सोशल मीडिया के माध्यम से राजस्थान सरकार और शिक्षा मंत्री जी को ये घोषणा कर रहे हैं और उनसे निवेदन कर रहे हैं कि जो विद्यार्थी लगातार परेशान हो रहे हैं, जिन्होंने अपने किसान और एक मीडियम वर्ग का व्यक्ति जो लगातार प्रयास कर रहा है अपने पैसे लगाकर, तो उनको भी परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाए और अगर उनका सिलेक्शन होता है तो उनको शामिल किया जाए। इसके अलावा तो दोस्तों BEd और बीएसटीसी वाले किसी प्रकार से चिंता नहीं करें, हमारा लगातार आपका सहयोग रहेगा और आप इस परीक्षा में शामिल होंगे और आपका सिलेक्शन होगा तो मैं आपको से वादा करता हूं कि आपको ज्वाइनिंग भी दिलाएंगे। इसके अलावा दोस्तों सबसे बड़ी तीसरी लहर, मेरे पास दिन में सबसे अधिक कोई फ़ोन आते हैं तो ये तीसरी लहर को आते हैं, क्योंकि कई न्यूज़ चैनल वाले ये दिखा रहे हैं कि अगस्त में और डेली नई नई घोषणा होती है। आज का एक बार में सुखद खबर मिली कि बच्चे जो कोरोना से इस बार लड़ सकते हैं, इसको ले खोल दी जाए। कभी ये कहते हैं कि जब टीका लगाएंगे तो भिन्न भिन्न भ्रांतियां जो हो रही है और उसमें सबसे बड़ी भ्रांति है कि अगस्त में ये कोरोना आ रहा है। तो मैं आपको बता देता हूँ कोई कोरोना नहीं आ रहा है। अधिकाधिक लोगों के वैक्सीनेशन हो चुका है अठारह प्लस के, और अभी दो महीने डेली वैक्सीनेशन हो रहा है और वैक्सीनेशन हो जाएगा। और तीसरी लहर इतनी प्रभावी नहीं रहेगी क्योंकि आपको मालूम है दूसरी लहर जो भी पैंतालीस के अबव के ज़्यादा नुकसान नहीं किया था, तो आपको अपनी तैयारी रखनी है। दोस्तों लहर, अगर लहर के चक्कर में आप पड़ोगे तो फिर आपको लहरें लेना पड़ेगा, जीवन में सफल नहीं हो सकते आप। कई अभ्यर्थी हैं, उनको मैं कहना चाहता हूं जो मेरे पहले के स्टूडेंट हैं, मैं सबका कॉल का जवाब नहीं दे सकता, उन मेरे मैसेज आते हैं तो मैं आपको ये कह देता हूं कि आपको 26 सितंबर को फाइनल डेट मान के आपको तैयारी करनी है और ये परीक्षा 101% होगी। और अभी जो आरएस वाला मामला चल रहा है आपको मालूम है, इसमें आज सुर्खियों में, तो इसलिए आपको बता देता हूँ ये भी मामला आपके लिए अच्छा है। किसी प्रकार से जो रीट में चीटिंग वगैरह नहीं होगी, बहुत अच्छा फ़ायदा होगा आपके लिए। इसके अलावा बाहरी राज्य के कई मेरे पास मैसेज आते हैं, सर हमारी इंटर्नशिप हो गई। तो दोस्तों आपकी इंटर्नशिप हो गई तो आप भी शामिल हो सकते हो। और कितने प्रतिशत ये राजस्थान में सर्वाधिक पिछले समय एक साल से ज़्यादा बेरोजगार संघर्ष कर रहे हैं। लेकिन कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ कि 40 परसेंट जो सीटें हैं, उन 40 परसेंट सीटों पर आप जो बाहरी राज्य के हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी से, वो इन 40 परसेंट सीटों में आ सकते हैं, क्योंकि इस बार 10 परसेंट जो आरक्षण है ई डब्ल्यू को मिल गया। ई डब्ल्यू में राजस्थान के जो हैं उन्हीं को ही मिलेगा, तो 40 परसेंट सीटों पर आप आ सकते हो। इसके अलावा चयन कितने नंबर पर, जो विडो और परित्यक्ता व अन्य जो कैटेगरी है, जो विकलांग वगैरह, उन अगर वो व्यक्ति 60 और सत्तर परसेंट, अगर सत्तर परसेंट नंबर बना लिए तो बहुत उस, उनका चयन आराम से हो जाएगा। इसके अलावा अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग नोट्स कर, ये हमारा ऐप है। इस ऐप में आप अगर आपकी तैयारी अच्छी हो गई, आप अपनी तैयारी को परखना चाहते हो तो लगातार आप टेस्ट देंगे तो परीक्षा तक आप सफल हो पाओगे। इसके अलावा आपको किसी प्रकार से कोई भी बात पूछनी है तो आप पूछ सकते हो। तो दोस्तों, एक तो चयन कितने नंबर पर होगा, इसमें सभी कैटेगरी से अलग अलग है। इस बार जो सबसे ज़्यादा कंपटीशन किसी में देखने को मिलेगा तो वो जनरल और ओबीसी में। जनरल और ओबीसी में ओबीसी जनरल की मेरिट लगभग समान रहेगी। तो इनमें जो भी जिनके 120 प्लस हो रहे हैं टेस्ट में, वो सेफ जोन में है, और जो नहीं हो रहे हैं वो लगातार टेस्ट की तैयारी करते रहे और अपने जो भी आप पढ़ रहे हो अधिक से अधिक रिवाइज, क्योंकि परीक्षा में आता सबको है लेकिन परीक्षा में आप सही नहीं कर पाते, इसलिए आपको अधिक अधिक रिवाइज। मैं जब भी तैयारी करता था तो मेरा सुबह का टाइम, मैं सुबह तीन बजे उठता था, मैं आपको बता देता हूँ, तीन बजे उठकर मैं सुबह के आठ बजे तक जितना भी है वो रिवाइज ही करता था, क्योंकि सुबह का टाइम बेस्ट टाइम है। उस टाइम अगर आप रिवाइज करोगे तो जितना भी कोर्स है वो कोर्स एक बार रिवाइज हो जाएगा सरसरी नज़र से। उसके बाद आपको जो भी टॉपिक आपको नहीं आ रहा है या कम आ रहा है, जो भी आपको अच्छा मैटर मिल रहा है उस मैटर को उस नोट्स में या जो आपके उसमें संकलित करते रहे। इसके अलावा आप टेस्ट देना मत भूलें, क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा था, क्योंकि अगर आप परीक्षा में बैठते हो, परीक्षा हॉल में आते हुए भी पाँच से दस जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाते हैं कन्फ्यूजन के कारण। वो आपके दस क्वेश्चन अगर सही हो जाएंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन में इतना ही फर्क पड़ता है। इसके अलावा जनरल ओबीसी 120 प्लस, इसके अलावा जो एस सी एस टी वो अगर 100 से 110 उनके सही हो रहे हैं तो उनका चांस है पूरा। क्योंकि इसके अलावा जो भी वीडियो कैटेगरी से हैं और परित्यक्ता है वो लगभग 60 और पैंसठ के बीच में, क्योंकि वीडियो कैटेगरी में तो शानदार अगर 60 परसेंट ही आपके बन गए तो भी आपका सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांस रहेंगे। इसके अलावा अब पेपर की प्रगति पर मैं आपको पहले भी कहा था, पेपर अगर इजी आ गया तो थोड़ी मेरिट अप रह सकती है, और पेपर अगर खतरनाक आ गया पिछली बार की तरह जो मनोविज्ञान आई थी उसी प्रकार का पेपर आ गया तो मेरिट डाउन हो जाएगी। इस बार ऐसा कुछ नहीं है कि पिछले 80 परसेंट वाला बैठा है, पिचासी वाला बैठा है, नब्बे वाला बैठा है। इस बार सारा का सारा शानदार तरीके से एग्ज़ाम होने वाला है। इसलिए मेरी ओर से सभी को अग्रिम गुरुजनों को बधाई, और आपका चयन पक्का है। और आप दो महीने का जो समय है इसको एक संघर्ष और एक तपस्या मानते हुए आप लगातार प्रयास करें। मैं आपको 26 सितंबर के बाद में फिर मिलूंगा, और अगर जो तीसरी लहर में अगर जो चक्कर में घुस गया तो वो लहर लेगा जीवन में, वो जीवन में सफल नहीं हो पाएगा। इसके अलावा नोट्स घर में आपको टेस्ट वगैरह मिलेंगे, और इसके अलावा कुछ और हम अपलोड कर देंगे, तो आप अपनी तैयारी को लगातार जारी रखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।